हेलो दोस्तों, मार्गदर्शन पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं बात करूंगी Tulsi माँ का को भोग कैसे लगाएं, इन्हें किस दिशा में लगाएं और नई Tulsi जी कब लगाएं, कैसे लगाएं और जो सूख चुकी हैं उनका विसर्जन किस प्रकार करें। तो दोस्तों, पहले जो वीडियो पड़ी थी उसमें आप सभी को पता होगा कि मैंने Tulsi जी की पूजा के बारे में, उनके रख रखाव के बारे में बताया था। पर जो नए लोग जुड़ रहे हैं वो वीडियो पुरानी वाली देख नहीं पा रहे हैं, तो उन्होंने बहुत सारा प्रश्न किया है कि Tulsi माँ को भोग क्या लगाएं, किस प्रकार लगाएं। तो कुछ आज उन्हीं के प्रश्नों का जवाब है इसमें, और ये आप सभी के लिए काफ़ी मददगार होगा। Tulsi माँ को किस दिशा में लगाने के लिए, कब लगाएं, मतलब Tulsi माँ जो सूख चुकी हैं, आजकल बहुत घरों में Tulsi जी सूख जाती हैं। सूखने का कारण यही होता है दोस्तों कि उनके वो हम लोग अक्सर गमले में लगाते हैं। गमले में लगाने से क्या होता है कि जब उनके ऊपर Manjari आ जाती है, तो Manjari जब आती है तो वो जड़ों को बहुत ज़्यादा पानी की और बहुत ज़्यादा उनको पोषक तत्व की ज़रूरत होती है, तो उतनी ज़्यादा जड़ पोषण मिल नहीं पाता है गमले में, तो बस इसी कारण वो सूख जाती हैं। इसमें कोई घबराने वाली या डर पालने वाली बात हमारे मन में नहीं है, हमको ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए। वही Tulsi माँ अगर आप घर में लगाए हैं, ज़मीन में लगाए हैं, तो आप देखेंगे कि वो जल्दी नहीं सूखती हैं। और जब भी इनके ऊपर Manjari आए तो जैसे वो थोड़ी सी मुरझा जाए ऊपर की Manjari, जिसको बीज भी आप लोग कहते होंगे, तो उनको अपने हाथों से उतार लेना चाहिए। तो इसको उतार लेने से भी कुछ हद तक Tulsi माँ के सूखने का खतरा कम हो जाता है। तो सबसे पहली बात आज हम लोग करेंगे कि Tulsi माँ का पौधा कब लगाएं घर में। तो दोस्तों, नई जब Tulsi माँ सूख जाती हैं तो नई Tulsi जी लगाना पड़ता है। तो जैसे ही Tulsi माँ आपकी सूख चुकी हैं और आपको Tulsi माँ मिल जाती है, नई नहीं मिलती हैं तो जैसे कि आपने Manjari वगैरह जो तोड़ के आपने रखा है, तो जैसे बारिश होती है आप गमले में वो Manjari हाथों से मसल करके डालेंगे तो पूरी उम्मीद होती है कि वहाँ पे नई Tulsi माँ का पौधा निकल ही जाएगा। पर अगर नहीं निकल रहा है तो आप किसी दिन, यानी किसी दिन का मतलब रविवार को छोड़कर, और अगर शुभ दिन में लगाना चाहते हैं तो सोमवार और गुरुवार, इन दिनों में आप Tulsi माँ का नया पौधा कहीं से ला करके अपने घर में लगा सकते हैं। ये लगाना आपके लिए काफ़ी शुभ होता है। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों कि Tulsi माँ का घर में रहना कितना अधिक शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि Tulsi जी जो हैं विष्णु प्रिया कही जाती हैं। और आप सभी को पता होगा कि Lakshmiji को भी विष्णु प्रिया बोला जाता है, क्योंकि Lakshmiji भी Tulsi जी की प्रिय हैं और वहीं पे सॉरी Lakshmiji भी भगवान विष्णु की प्रिय हैं, इसलिए उनका नाम भी हम हरिप्रिया कहते हैं उन्हें भी। और Tulsi माँ भी भगवान विष्णु को अति प्रिय है, इसलिए उन्हें भी हरिप्रिया कहा जाता है। तो ऐसा कहा जाता है हमारे शास्त्रों में दोस्तों कि जिनके घर में, घर के आंगन में माँ Tulsi है, उनके घर में धन धान्य की कहीं कोई कमी नहीं मानी जाती है, नहीं होती है। अगर हम इनकी विधिवत पूजा पाठ करते रहें और जो भी इनकी साफ़ सफाई है उसका ध्यान देते रहें, तो उस परिवार में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है, क्योंकि ये साक्षात रूप में माँ Lakshmi की अवतार होती हैं। तो अब देख लीजिए दोस्तों कि ये पौधा कहाँ लगाएं, यानी कहाँ पे हम Tulsi माँ का पौधा लगाएंगे तो ये हमारे लिए काफ़ी असरदार होगा, जो कि मैंने अभी कहा कि धन धान्य की कमी नहीं होती है। तो अगर हम गलत दिशा में लगा देते हैं Tulsi माँ का पौधा तो ये हमारे लिए शुभ नहीं होता है। पर अगर हम उसी पौधे को सही दिशा में लगाते हैं और सही तरह से उनका रख रखाव करते हैं, पूजन करते हैं और जब भी हम मासिक धर्म के अंतर्गत होते हैं तो उनको छूने से बचते हैं, तो ऐसी स्थिति में Tulsi माँ की पूजा प्रार्थना और उनका हमारे घर में होना हमारे लिए काफ़ी शुभ हो जाता है। तो हाँ दोस्तों, तो इन्हें किस दिशा में लगाएं, तो देखिए पहले के समय में Tulsi माँ को वैसे तो सबसे श्रेष्ठ है लगा लगाना ब्रह्म स्थान में। ब्रह्म स्थान घर का जो बीचों बीच का स्थान है, पर अब शायद गांव में ही आंगन मिल पाता है, बाकी जगह में तो स्थान ही नहीं है। ब्रह्म स्थान में ऐसी जगह ही नहीं है कि जहाँ पे हम Tulsi माँ के पौधे को लगा सकें। तो अगर आप बीचों बीच माँ Tulsi के गमले को लगाते हैं, पौधे को लगाते हैं, तो ये काफ़ी श्रेष्ठ है। पर मुझे पता है कि बीचों बीच बहुत कम लोगों के पास जगह होगी जहाँ पे वो Tulsi माँ के पौधे को लगा सकें। तो इसके लिए आप उत्तर पूर्व के कोने में, जैसे आपका पूजा का कमरा है उसके बगल में उत्तर पूर्व के कोने में आप Tulsi माँ के गमले में लगा गमले को लगाते हैं तो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा और श्रेष्ठ और लाभदायक होगा। बस आपको ध्यान देना चाहिए यही कि Tulsi माँ से आपको जो ऐसा मतलब जो जिसकी मैंने बात की आपको कि धन धान्य की कमी नहीं होगी, तो इसके लिए आपको जल देना चाहिए, माता को भोग लगाना चाहिए और भोग लगाने के बाद आपको इनकी क्या करनी चाहिए कि शाम को दीपक भी जलाना चाहिए। दीपक जलाने में आप घी का दीपक जला सकते हैं, तिल तेल का दीपक जला सकते हैं और कोई सुगंधित धूप बत्ती वगैरह भी दिखाएंगे तो ही आपके लिए लाभ देगा। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो मासिक धर्म वगैरह के अंतर्गत Tulsi माँ बीच में पड़े और आते जाते आपके हाथों से शरीर से स्पर्श हो, इस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए दोस्तों, क्योंकि अगर ऐसी इस तरह के काम हमसे हो जाते हैं तो हम पाप के अधिकारी होते हैं और Tulsi माँ लाभ के बदले हमें हानि मिलने लगती है, क्योंकि हम उनका उचित रख रखाव नहीं कर पाते हैं। और ये भी ध्यान देना है कि कहीं Tulsi माँ जैसे हम कपड़े वगैरह डालते हैं ऊपर एयरिंग जिसको हम जिस पे हम कपड़े डालते हैं तो वो है और नीचे Tulsi माँ को लगाए हैं तो कपड़ा जो फैलाया हुआ पानी निकलता है वो उनके ऊपर न पड़े, बस इन्हीं सब बातों का ध्यान देना है। तो यही सब ध्यान देना है दोस्तों। और एक और चीज़ है कि Tulsi माँ को भोग क्या लगाना है, तो जो आप प्रतिदिन अपने घर के मंदिर में भोग लगाते हैं, जैसे मिश्री का लगाएं, गुड़ का लगाएं, किशमिश का लगाएं, मतलब कोई भी सूखा फल लगा सकते हैं, मिश्री लगा सकते हैं, मिश्री का भी लगा सकते हैं आप। सारी चीज़ों का आप भोग लगा सकते हैं। सारी चीज़ों का मतलब कि ये सारी चीज़ें, जैसे एक लाचीदाना करके आता है, शायद आप सभी को पता होगा, जो गोल गोल होता है सफ़ेद, उसमें कुछ अन्न का अंश माना जाता है, तो वो चीज़ें आप न लगाएं। सबसे शुद्ध होता है गुड़ लगा लीजिए आप, और किशमिश लगा लीजिए और मिश्री लगा लीजिए। ये सारी चीज़ें आप माता Tulsi को भोग में लगा सकते हैं। भोग लगाइए, जल चढ़ाइए। और हाँ, भोग लगाते हुए आपको ये भी ध्यान देना है दोस्तों कि बहुत सारा मीठा आप Tulsi माँ के जड़ में न डालें। इससे क्या हो जाता है कि वहाँ पे कीड़े लगने का डर होता है और कीड़े लगने के बाद भी माता सूख जाती हैं, तो इस बात का भी आप ध्यान, बहुत थोड़ा सा आप इन्हें भोग चढ़ाएं और थोड़ा सा भोग चढ़ाएंगे तो ऊपर से इनको जो चींटे होते हैं वो खा जाएंगे, पर बहुत ज़्यादा अगर आप लगाएंगे तो वो मिठास उनके अंदर तक जाएगी और इससे जो है वह Tulsi का पौधा सूख जाने का पूरा पूरा डर होता है। अब अगली चीज़ ये है दोस्तों कि जो सूख चुकी हैं Tulsi माता, तो उनका क्या करना है। तो दोस्तों सूख चुकी है उनको आप मतलब सुहागिन औरतें खुद से ना उखाड़ें। उनको क्या करना है आपको कि आप आप अपने पति से, बच्चों से, किसी से भी, ख़ास तौर से अगर पुरुष उखाड़ रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा है। तो अब उखाड़ने से पहले देखिए इनमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, बिल्कुल सूखा ही मत उखाड़िए। इससे क्या होगा कि जड़ें अंदर रह जाएंगी और ऊपर ऊपर पौधा टूट जाएगा। तो और अगर जड़ों के साथ इन्हें निकाल रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा होगा, आप इन्हें निकाल लीजिए। अब निकालने का दिन जो है कि वह आप रविवार और मंगलवार छोड़ करके किसी भी दिन निकाल सकते हैं। निकालने के बाद इन्हें प्रणाम करें। प्रणाम करना न भूलें दोस्तों, जो कोई भी निकाल रहा है वो प्रणाम जरूर करें माता को। और माता को प्रणाम करने के बाद आप इन्हें ले जा कर के किसी जलाशय में डाल दें। जलाशय का मतलब कहीं नदी, तालाब, कहीं भी। इससे जो पानी है वो भी ख़राब नहीं होगा और माता का भी बिल्कुल आदर के साथ विसर्जन हो जाएगा। पर अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो इन्हें अगर कहीं खाली स्थान है तो उसमें भी थोड़ा सा गड्ढा करके और ये पौधे को दबा सकते हैं। और अगर ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो Tulsi माता के जो पौधा है उसे किसी पवित्र पौधे के नीचे, जैसे पीपल, बरगद वगैरह के नीचे रख दीजिए। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि पैरों से नहीं लगना चाहिए, अपमान नहीं होना चाहिए Tulsi माँ के पौधे का। तो इस तरह से करके आप विसर्जन कर सकते हैं माता का। तो विसर्जन करना है आपको, भोग में भी वही लगाना है। और दोस्तों सारे उम्मीद करती हूँ कि जो सारे आपके सवाल थे उनका जवाब मिल चुका होगा। और एक और चीज़ ध्यान रखना है दोस्तों कि जब Tulsi माँ को आप लगाते हैं तो लगाने के बाद उन्हें लगातार आप कई दिनों तक पानी देने के बाद आप किसी नुकीली चीज़ से उनकी मिट्टी को थोड़ा सा ऊपर ऊपर पलटते रहें, क्योंकि सूख जाने में पूरा डर होता है नीचे कीड़ा लगने का। जब Tulsi माँ सूख जाती हैं तो अक्सर देखा जाता है कि पौधे के नीचे कीड़ा लगा होता है और हम अपने मन में बहुत सारी भ्रांतियाँ पाल लेते हैं कि हमारे घर में Tulsi माता का पौधा क्यों नहीं लग पाता है। तो जब आप लगभग एक हफ्ते तक उनमें पानी देते रहें तो उनको किसी नुकीली चीज़ से, जैसे चाकू हो गया, खुरपी हो गया, तो उससे क्या करें कि उनको, उनकी मिट्टी को थोड़ा सा पलट दें। बस ये ध्यान दें कि पौधा न कटने पाए, क्योंकि पौधा कटना ये उचित नहीं होता है दोस्तों। तो बस आप ध्यान रखें कि जो किनारे किनारे की मिट्टी है उसको आप थोड़ा थोड़ा पलट दें, इससे जो कीड़े वगैरह लगते हैं वो हट जाएंगे। क्योंकि आ, मैंने पढ़ा था, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि उनके घर में Tulsi माँ का पौधा नहीं लग पाता है। तो दोस्तों देख लीजिए, ये कारण भी हो सकता है। लगातार पानी देने से भी माता सूख जाती हैं और बहुत सूखा रख देने से भी सूख जाती हैं। तो बस बस यही सारी जानकारियाँ थी दोस्तों। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।